अब हम बात करते हैं धनु लगन वालों की। कैसा रहेगा धनु लगन वालों के लिए नववर्ष 2017? जैसा कि आपको पहले भी बताया गया है कि इस वर्षफल के प्रभाव को किस प्रकार समझा जाए, इसके लिए हमने सबसे पहले एक अलग से वीडियो बनाया है। आप सब उसको एक बार जरूर सुने ताकि इस प्रभाव का, इस ग्रहों के गोचर का प्रभाव आपके जीवन में कैसा रहेगा उस चीज को आप समझ सकें। क्योंकि अब हम जो ये प्रभाव दे रहे हैं ये राशि अनुसार नहीं है, ये लगन राशि के अनुसार है कि आपका लगन कौन सा है, उसके अनुसार आपके लिए ये वर्ष कैसा रहने वाला है, ये प्रभाव आपको बताया गया है। अगर आप उस वीडियो को सुनेंगे तो इसको और अच्छे से समझ पाएंगे। अब हम धनु लगन की बात करते हैं कि धनु लगन वालों के लिए कैसा ये वर्ष रहने वाला है। सबसे पहले हम बात करते हैं स्वास्थ्य की। धनु लगन वालों के लिए कैसा रहेगा स्वास्थ्य के लिए ये वर्ष? इस वर्ष शनि जो है वर्ष आरंभ से ही आपके लगन को प्रभावित करने वाले हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि शनि का प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर बहुत पड़ने वाला है इस वर्ष। इस वर्ष नर्वस सिस्टम से जुड़ी समस्याएं आपको हो सकती हैं। कंधों में, गर्दन में दर्द और सर्वाइकल की समस्या आपको हो सकती है। यदि ऐसे में आपकी लगन की और लग्नेश की स्थिति कमजोर है तो शनि, तो आप, आप अपने हाथों में शनि पर्वत की स्थिति देखें। यदि शनि पर्वत की स्थिति भी आपके हाथ में सही नहीं है तो आपको इस वर्ष विशेष रूप से सावधानी बरतनी होगी। कुछ भी समस्या आरंभ होने पर परहेज के साथ उसका सही से इलाज करवाएं, नहीं तो यह जो वर्ष है इस वर्ष में जो समस्या होगी वो आपको लंबे समय तक परेशान कर सकती है और गंभीर रोग दे सकती है। इसलिए इसके लिए परहेज करें और साथ में उपाय भी जरूर करें। अब हम बात करते हैं व्यापार या नौकरी की। व्यापारियों के लिए समय मध्य वर्ष तक अच्छा नहीं होगा, भागदौड़ इनकी काफी लगी रहेगी और व्यापार या कार्य के लिए ये यात्राएं इस वर्ष कर सकते हैं। इन यात्राओं से इनको लाभ भी मिलेगा और यह लाभ वर्ष के मध्य से इनको मिलना आरंभ होगा। उसके बाद वर्ष के अंतिम महीनों में कार्यों के लिए इनके लिए शुभ समय शुरू होगा। जो लोग नौकरी पेशा हैं उनके लिए समय सही रहेगा और धनु लगन वाले ऐसे लोग कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका इस वर्ष पाएंगे। पदोन्नति की भी संभावना है और जिनके पास नौकरी नहीं है वो भी इस साल नौकरी पा लेंगे। स्थानांतरण के और स्थान परिवर्तन के योग या एक जगह से दूसरी जगह नौकरी बदलने के योग जो हैं इस वर्ष लग रहे हैं, परंतु यह परिवर्तन जो है कुछ भागदौड़ के बाद होगा और इनके लिए लाभदायक भी रहेगा और इनको लाभ प्राप्त होगा।
अब हम आय की बात करें तो इस वर्ष के मध्य तक धन आगमन के जो है मिले जुले प्रभाव इस वर्ष रहेंगे। वर्ष के मध्य के बाद जो गुरु का राशि परिवर्तन होगा उससे इनके धन के रास्ते खुलेंगे और वर्ष मध्य से संपत्ति और वाहन खरीदने के भी कुछ आसार इनके बन रहे हैं, क्योंकि गुरु का गोचर इसमें सहयोग देने वाला रहेगा। तो वर्ष के अंतिम महीनों में इनके लिए अधिक लाभप्रद रहेंगे आय के लिए और आमदनी के लिए। या किसी भी प्रकार से अगर ये संपत्ति अपना बनाना चाहते हैं, वाहन खरीदना चाहते हैं, तो वर्ष के अंतिम महीने इनके लिए सहयोग सहयोग करने वाले रहेंगे। अब हम बात करते हैं प्रेम संबंधों की और विवाह की। वर्ष के मध्य तक वर्ष के मध्य तक जो समय है वो प्रेम संबंधों के लिए खास सही नहीं है। कुछ मनमुटाव और परेशानियां इनको प्रेम संबंधों में हो सकती हैं। हो सकता है ये कुछ समय से ये महसूस कर ही रहे हो कि इनके बीच में गलतफहमियां और तनाव रहा है, तो मध्य वर्ष के बाद के समय में संबंधों में सुधार होगा और उसके बाद गुरु के प्रभाव स्वरूप अंतिम महीनों में प्रेम संबंधों के लिए समय अच्छा रहने वाला है। और जो लोग विवाह के योग्य हैं और विवाह बंधन में बंधना चाहते हैं उनके लिए जो समय है सितंबर के बाद से आरंभ होगा। विवाह होने की संभावनाएं बनेंगी। और जो लोग विवाहित हैं, जो पहले से विवाहित हैं, उनके लिए जो है समय अगर देखा जाए तो ये वर्ष कुछ खास अच्छा रहने वाला नहीं है। वर्ष आरंभ से ही जो है रिश्तों में और संबंधों में खटास या तनाव होने की स्थितियां बनेंगी। यदि आपकी कुंडली में भी सप्तम और सप्तमेश की स्थिति अच्छी नहीं है तो यह संभावना अधिक बढ़ सकती है। तो ऐसे में अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाकर उपाय इस वर्ष जरूर कर लें, क्योंकि जो परेशानी इस समय आने वाली है वो लंबे समय तक आपको प्रभाव में लिए रहेगी और ये प्रभाव सप्तम स्थान पर तो मुख्य रूप से पड़ ही रहा है, तो इस ओर जरूर ध्यान करें। अब हम शिक्षा की बात करें तो यह समय आरंभ हुआ है आपके लिए कुछ नई शिक्षा का, कुछ नया सीखने का यह समय आपके लिए है और शिक्षा से जुड़ा कोई नए परिवर्तन आपके जीवन में इस वर्ष होता लग रहा है। या आप शिक्षा प्राप्ति के लिए ही स्थान परिवर्तन करेंगे या अपने शिक्षा के क्षेत्र में परिवर्तन आप कर सकते हैं। इससे आपको लाभ की प्राप्ति भी होगी और गुरुजी गुरुजनों का सानिध्य और प्रेम आपको इस वर्ष मिलता रहेगा। वर्ष के आखिरी महीनों के समय खासकर आपका अच्छा जाने वाला है और यदि किसी नए विषय से आप जुड़ने का या परीक्षा का सोच रहे थे तो उसका परिणाम भी आपको इस वर्ष अच्छा मिलेगा। बुद्धि और ज्ञान में आपकी वृद्धि होगी और अपने टीचर्स का और कुछ मार्गदर्शक आपके जीवन में इस वर्ष आने वाले हैं जिनसे आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा। और जो धनु लगन के बच्चे हैं और लॉ और कानून से जुड़े क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं या स्टडी कर रहे हैं वे लोग, तो यह वर्ष उनके लिए तो विशेष अच्छे अवसर लेके आने वाला है और जो लोग टीचिंग से भी जुड़े हैं उनके लिए भी लाभप्रद रहेगा।
अब हम संतान पक्ष की अगर बात करते हैं तो संतान पक्ष के लिए वर्ष के मध्य तक का समय कुछ उलझने और चिंताएं देने वाला रहेगा। संतान पक्ष से जुड़ी परेशानियां लगी रहेंगी और उसके बाद जो समय है वो ठीक होगा और संतान पक्ष से जुड़े इनके कई कार्य पूर्ण होंगे, शुभ समाचार भी इन्हें मिलेंगे। और यदि संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं तो गुरु का गोचर संतान सुख के भी इनको देने के योग बनाएगा। यदि कुंडली में कोई समस्या लग रही हो तो इस वर्ष उपाय कर सकते हैं तो वो लाभ जल्दी देंगे। वैसे अगर आप लोग धनु लगन वाले उपाय करना चाहते हैं तो सभी के लिए कुछ उपाय हैं जो आप इस वर्ष लगातार कर सकते हैं, जिससे आपको काफी समस्याओं में राहत मिलेगी। केसर का तिलक आप लगाते रहें, गुरुजनों की सेवा करें, गुरुजनों और ब्राह्मण को केसर की भेंट भी करें तो इनके लिए लाभप्रद रहेगी। कुंडली अनुसार अपने शनि के संबंधित उपाय ये इस वर्ष जरूर करें, क्योंकि शनि द्वारा ये पूरे वर्ष ही प्रभावित रहने वाले हैं। रुद्राभिषेक भी इस वर्ष करवाते रहें, जितनी बार भी हो सके ये रुद्राभिषेक जरूर करवाएं। अपनी कुंडली के अनुसार अपनी कुंडली को एक बार विश्लेषण करवा के उसके अनुसार यदि कोई समस्या ना हो तो माणिक्य धारण करें, क्योंकि रतन धारण करने के लिए कुंडली का विश्लेषण एक बार जरूर होना चाहिए। यदि उसमें कोई ऐसी समस्या नहीं लगती है कि धारण करने में, तो आप माणिक्य धारण करें, आपको लाभ होगा। हनुमान जी की पूजा और आराधना आप इस वर्ष करते रहें। तो ये प्रभाव आपको बता आपके ऊपर आपके जीवन में इन ग्रहों के गोचर का पूर्णतः प्रभाव कैसा रहेगा ये आपकी कुंडली से ही जाना जा सकता है। जो प्रभाव हमने बताया है वह सामान्य तौर पर इन लगनों के अनुसार रहने वाला है। इसके लिए आप अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाएं और अपनी ग्रहों की स्थिति को जांच करवाएं कि आपके लिए वो कैसा प्रभाव देने वाली हैं। इसके लिए आप हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर से हमसे संपर्क कर सकते हैं और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय माता जी, धन्यवाद। धन्यवाद।